जब बढ़ती है मेरठ की गर्मी, तब सुकून देती है वो प्रयाग की ठंडी सी शाम, लखनऊ की वो नवाबी और गोरखपुर में विराजित गोरख धाम। इन सभी रंगों का आनंद सिर्फ हमारी उत्तर प्रदेश से पुलिस ही ले सकती है, लेकिन ये मौका आपको भी मिल सकता है। उत्तर प्रदेश से पुलिस में सिपाही बनने का सपना देख रहे युवाओं का सपना अब पूरा होने वाला है, क्योंकि उत्तर प्रदेश से पुलिस को आवश्यकता है साठ हजार से भी अधिक पुलिस कर्मियों की, जिनके सिलेक्शन की जिम्मेदारी एक बार फिर ली है आपके अपने ssc maker परिवार ने। उत्तर प्रदेश से पुलिस की सबसे बेहतरीन तैयारी कराने के लिए ssc maker लेकर आया है सिपाही बैच, जो देता है आपको उत्तर प्रदेश से पुलिस में सौ प्रतिशत सिलेक्शन की गारंटी। तो बिना देरी किए आज ही ज्वाइन करें ssc maker का सिपाही बैच और करें उत्तर प्रदेश पुलिस में अपने सिलेक्शन को पक्का। अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर पर कॉल करें और ssc maker ऐप डाउनलोड करें।
नमस्कार साथियों, मैं जोगेंद्र सिंह स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ssc maker पर। गुड आफ्टरनून सभी को, वेरी वेरी गुड आफ्टरनून। जो बच्चे क्लास के साथ जुड़ गए हैं एक बार आप सभी इस क्लास को शेयर कर दीजिएगा, और जिन बच्चों ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है वो बच्चे एक बार लाइक जरूर कर दें। और हाँ, याद रखिएगा, पेन पेपर लेकर बैठिएगा, जो कुछ भी नया मिले उसे लिखिएगा, क्योंकि जब तक आप इसे लिखेंगे नहीं आप इसे अपने एग्जाम तक लेकर नहीं जा पाएंगे। ठीक है, साथ में याद रखिएगा यूपी पुलिस 2023 के लिए सिपाही बैच है, क्रैश कोर्स है, 250 में आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। Live class, class notes, expert faculty और डाउट सेशन यहाँ पर मिलेंगे। ये नंबर है जिस पर फोन करके आप अपनी सारी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका आज का, होयसलों की प्राचीन राजधानी द्वार समुद्र का वर्तमान नाम क्या है? होयसल वंश हुआ करता था दक्षिण में, उसने अपनी राजधानी बनाई थी जिसको कहते थे द्वार समुद्र। ठीक है, तो जो द्वार समुद्र है उसको वर्तमान में मतलब आज क्या कहते हैं ये पूछ रहा है। Present name of Dwar Samudra, the ancient capital of Hoysalas is Belur, Sringeri, Halebid और सोमनाथपुर। तो ये क्या कहते हैं, ये है आपका हेलेबिड। या तो हेलेबिड आएगा या हेलेबिडू आएगा, है ना, इनमें से कुछ भी आ सकता है, ये याद रखिएगा, इनमें से कुछ भी आ सकता है, ये आपको याद रखना है। हेलेबिड आ जाए, हेलोबिडू आ जाए, दोनों ही आपको आंसर लगाने हैं। कमेंट में लिखकर बताना है कि आज ये किस स्टेट में पड़ता है, है ना। आज आपको बताना है कि ये किस स्टेट में पड़ता है। जैसे, जैसे ये बिल्कुल उसी तरह से क्वेश्चन है जैसे पूछता है ना हम्पी कहाँ पर है या हम्पी क्या है, तो हम्पी प्राचीन विजयनगर है। पहले के टाइम में जो विजयनगर साम्राज्य था या जो विजयनगर बसाया गया था उसको आज हम्पी बोलते हैं, है ना। और ये कहाँ पर है, ये कर्नाटक में है, कहां पर है? ये आपके कर्नाटक में है, तो ये याद रखना। निम्नलिखित में से किस स्मारक में वह गुंबद है जो संसार के विशालतम गुंबदों में से एक है? Which of the following monument has that dome which is one of the largest domes in the world? Jama Masjid Delhi, Sher Shah का मकबरा सासाराम, गयासुद्दीन तुगलक का मकबरा दिल्ली, गोल गुंबद बीजापुर। इनमें से किस स्मारक में वह गुंबद है जो संसार के विशालतम गुंबदों में से एक है? पूरे संसार के जो गुंबद हैं उनमें सबसे विशाल गुंबद है ये, और इनमें से कौन सा है वो ये आपको बताना है, ठीक है। ठीक, बहुत अच्छे। क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा ये हो जाएगा आपका डी, यानी कि गोल गुंबद बीजापुर। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका गोल गुंबद बीजापुर, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। चलो आगे, किसके शासनकाल में डिमेकस भारत आया था? During whose reign did Demetrius came to India? Kanishka, Bindusara, Ashoka और चंद्रगुप्त मौर्य। इनमें से किसके शासनकाल में डिमेकस भारत आया था? Who during whose reign did Demetrius came to India या कम टू इंडिया, कब आया था? तो याद रखिएगा ये भारत आया था डिमेकस, इनमें से किसके शासनकाल में? तो ये आया था कनिष्क नहीं, बिंदुसार नहीं, अशोक और नहीं, और आपका चंद्रगुप्त मौर्य नहीं, अरे सभी नहीं है, सही क्या है? ये हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका बिंदुसार। जो डिमेकस है ये भारत आया था बिंदुसार के समय में, चंद्रगुप्त मौर्य के समय में आया था मेगस्थनीज। कौन था? जो चंद्रगुप्त मौर्य था इसके समय में आया था मेगस्थनीज, और इसने लिखी है इंडिका। क्या लिखी है? इसने लिखी है इंडिका, ये याद रखिएगा, ठीक है। अशोक याद रखिएगा, इसने ये जाना जाता है कलिंग युद्ध के बाद शांति के लिए। जो कलिंग युद्ध है ना, इसे लड़ा था इसने 261 ईसा पूर्व में। किसमें? 261 ईसा पूर्व में, जब ये गद्दी पर बैठा था, गद्दी पर बैठा था ये 269 ईसा पूर्व में, ठीक है। इसके 8 साल के बाद जो है इसने कलिंग युद्ध किया था, ये याद रखिएगा, ठीक है। कनिष्क के बारे में आपको याद रखना है, किसके बारे में? कनिष्क के बारे में याद रखना है। ये एकमात्र ऐसा शासक है भारत का जिसका जो साम्राज्य था ना वो दूसरे देश में भी था, मतलब इसका जो साम्राज्य है इसमें चीन का कुछ हिस्सा शामिल था। वैसे हमारा उस समय जो भारत हुआ करता था वो होता था अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश और अपना इंडिया, ये इन सबको मिला के होता था, नेपाल, है ना। ये पहले हमारा शासन मतलब जो भी एक होता था ना वो होता था, ठीक। लेकिन आ, इसमें कभी मतलब हमारे जो भारत है ना उसमें कभी भी चीन शामिल नहीं रहा, लेकिन कनिष्क के समय पे जो है चीन शामिल रहा है, ये याद रखिएगा, ठीक है। बढ़िया, बहुत अच्छे, ठीक।
ठीक है, आगे देखो, महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ है? Where did Mahatma Buddha's Mahaparinirvan take place? Kapilvastu में, बोधगया में, कुशीनगर में और लुम्बिनी में। जो महात्मा बुद्ध हैं इनका जो महापरिनिर्वाण है ये हुआ कहाँ पर है? तो महात्मा बुद्ध हैं इनका जो महापरिनिर्वाण है ये कहाँ हुआ है? महापरिनिर्वाण का मतलब होता है आपका मृत्यु, है ना। महापरिनिर्वाण जो है इसका मतलब होता है आपका मृत्यु। Where did Mahatma Buddha's Mahaparinirvan take place? Kapilvastu, Bodh Gaya, Kushinagar और आपका लुम्बिनी। ये चार हैं, ये चार आपको याद रखना, मतलब इन चार में से कहां पर हुआ है। महापरिनिर्वाण मतलब मृत्यु, और इस घटना को प्रदर्शित करने वाला प्रतीक क्या है? इस घटना को प्रदर्शित करने वाला प्रतीक है स्तूप। ठीक है, क्या है इसके लिए जो प्रदर्शित करने वाला है वो क्या है? वो है आपका स्तूप। तो ये याद रखना। अच्छा, एक बात और जो यहां पर याद रखनी है आपको, आ, हम्म, हाँ देखो इनकी जो मृत्यु है ये हुई है कुशीनगर या कुशीनारा में। कुशीनगर या इसकी जगह लिखा मिलेगा आपको कुशीनारा। जो कुशीनारा है, कुशीनारा का मतलब है आपका, आ, अगर मैं देखूं तो ये उस समय राजधानी रहा करती थी मल्लों की, है ना। कई बार पूछा जाए या आपको याद रखने में आसानी रहेगी, मल्लों की राजधानी थी कौन सी? कुशीनारा। उसी समय मल्लों की एक राजधानी हुआ करती थी पावापुरी, मतलब मल्ल ना बटे हुए थे, तो एक मल्लों की राजधानी कुशीनगर थी और एक राजधानी थी इनकी पावापुरी। तो जो राजधानी पावापुरी थी ना, यहां पर जो मृत्यु हुई है यह हुई है महावीर स्वामी की। किसकी? यहां पर जो मृत्यु हुई है वो हुई है महावीर स्वामी की। ठीक, मैंने ये इसलिए बताया क्योंकि कई बार जो है ना ये भी मल्लों की राजधानी लिखा था तो कंफ्यूज ना हो, इसके लिए मैंने बताया। ठीक है, बोध गया में इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था और लुम्बिनी में इनका जन्म हुआ था। ठीक, तो ये याद रखना। पहला उपदेश इन्होंने सारनाथ में दिया था। बुद्ध की मृत्यु के पश्चात प्रथम बौद्ध संगति की अध्यक्षता की गई। After the death of Buddha the first Buddhist council was presided over by, है ना। बुद्ध की मृत्यु के पश्चात प्रथम बौद्ध संगति की अध्यक्षता की गई। After the death of Buddha the first Buddhist council was presided over by, है ना। किसने इसकी अध्यक्षता की है? तो देखो जब महात्मा बुद्ध की मृत्यु हुई ना, उसके तुरंत बाद जो है बौद्ध जो भी विद्वान थे ना उनका संगठन बुलाया गया जिसे बोलते हैं बौद्ध संगति। यह हुआ था अजात शत्रु के समय पर, इसी को पहली बोलते हैं। ठीक है, दूसरी जो बौद्ध संगति है यह हुई थी कालाशोक के समय पर। ठीक, तीसरी हुई थी अशोक के समय पर। तीसरी किसके समय हुई है? तीसरी हुई है अशोक के समय पर। और जो चौथी है ये किसके समय पर हुई है? तो जो चौथी है ये हुई है आपकी आ, कनिष्क के समय पर। किसकी? चौथी जो है ये हुई है कनिष्क के समय पर, ये याद रखना। ठीक, आगे, पृथिव्या प्रथम वीर, क्या पृथिव्या प्रथम वीर जो है ये उपाधि किसने ली है? द टाइटल पृथिव्या प्रथम वीर आबाज समुद्रगुप्त की, गौतमीपुत्र सातकर्णी की, अमोघ वर्ष की और राजेंद्र प्रथम की। पृथिव्या प्रथम वीर जो है ये जो उपाधि है ये ली है समुद्रगुप्त ने। किसने? समुद्रगुप्त ने। इसको कहते हैं भारत का नेपोलियन, इसको भारत का नेपोलियन भी कहते हैं। और ये जो उपाधि है ये बी ए स्मिथ के द्वारा दी गई है। किसके द्वारा दी गई है? बी ए स्मिथ के द्वारा जो है ये उपाधि दी गई है, ये याद रखिएगा। पृथिव्या प्रथम वीर कहा गया है प्रयाग प्रशस्ति में से, है ना। किसमें? प्रयाग प्रशस्ति जो है ना उसमें इसे पृथिव्या प्रथम वीर कहा गया है। प्रयाग प्रशस्ति लिखी थी हरिषेण ने। किसने? जो प्रयाग प्रशस्ति है यह लिखी है आपकी हरिसेण ने, यह याद रखिएगा, ठीक है। हरिसेण के बारे में अगर मैं बात करूं या प्रयाग प्रशस्ति के बारे में बात करूं तो ये ना अशोक स्तंभ था इलाहाबाद, जो प्रयाग है ना वहां पर, उस पर अशोक जो है उसने अपना जो राजादेश वगैरह होगा अंकित कराया था। उसके बाद इन्होंने उस पर जो समुद्रगुप्त है उन्होंने भी अपना अंकित कराया संस्कृत भाषा में, ब्राह्मी लिपि में, ठीक है। जो प्रयाग प्रशस्ति है ना वो संस्कृत भाषा में, पर लिपि उसकी ब्राह्मी है, ठीक। इसके बाद जो है इस पर जहांगीर ने अपना एक लेख जो है वो अंकित करवाया था और इस पर जहांगीर के साथ साथ बीरबल का भी जिक्र है। तो अगर कभी पूछे जो प्रयाग प्रशस्ति है उसमें कितने लोगों का जिक्र है, तो या राजाओं का, तो तीन राजाएं हैं, अशोक, समुद्रगुप्त और जहांगीर, और साथ में बीरबल जो है उसका भी उस पर जिक्र देखने को मिलता है, ठीक। तो ये याद रखना। गौतमीपुत्र सातकर्णी जो है ये सात वाहन वंश से संबंधित थे और याद रखिएगा इन्हों इन्हें वर्ण व्यवस्था का संरक्षक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वर्ण व्यवस्था का संरक्षक। क्या बोलते हैं? इसे कहते हैं वर्ण व्यवस्था का संरक्षक, तो ये याद रखना। आगे, कबीर शिष्य थे, कबीर बाजा डिसिपल ऑफ तुकाराम के, रामानंद के, रामानुज के और चैतन्य के। कबीर जो हैं ये शिष्य थे इनमें से किसके? तो याद रखिएगा जो कबीर हैं वो इनमें से जिसके शिष्य हैं वो कौन हो जाएगा? तो याद रखिएगा वो है रामानंद के। रामानंद के कुल बारह शिष्य थे, उनमें से एक थे कबीर। जो रामानंद थे उनके टोटल बारह शिष्य थे, उनमें से एक थे कबीर। और जो बारह शिष्य थे ना वो अलग अलग थे, मतलब अलग अलग जाति के, जैसे आ, जैसे जुलाहा, ये तो जुलाहा ही थे, है ना, कबीर, ठीक है। इसके अलावा आ, जो क्या बोलते हैं वो मोची, एक इनके जो शिष्य थे वो मोची थे, मतलब हर एक वर्ग से जो है इनके शिष्य थे। जो आ, प्रमुख बारह है ना उनमें से एक थे कबीर, ठीक। तो ये याद रखना। चैतन्य महाप्रभु आपने नाम सुना हो ना, ये वेस्ट बंगाल या बंगाल है ना, ये बंगाल की साइड के थे, ठीक है। ये किस की साइड के थे? तो ये बंगाल की साइड के थे, तो ये याद रखना, ठीक है। किस साइड के थे? ये बंगाल की साइड के थे, तो ये आपको याद रखना है, ठीक, बढ़िया।
दिल्ली का वह शिक्षा केंद्र जो मदरसा ए बेगम कहलाता है किसके द्वारा स्थापित किया गया था? The education centre of Delhi which was called Madrasa e Begum was established by Zeenat Unnisa, Maham Agha, Zia Unnisa और गुलबदन बेगम। दिल्ली का वह शिक्षा केंद्र जो मदरसा ए बेगम कहलाता है इनमें से किसके द्वारा स्थापित किया गया है वो आपसे पूछ रहा है, बताओ जरा किसके द्वारा स्थापित किया गया है। तो याद रखिएगा वो स्थापित किया गया है माहम अनगा के द्वारा। किसके? माहम अनगा के द्वारा, ये याद रखिएगा, ठीक है। बीजी तिलक को सजा के पश्चात निम्नलिखित में से किसने दया की वकालत की थी और कहा था संस्कृत के एक विद्वान के रूप में तिलक में मेरी दिलचस्पी है? Bipin Chandra Pal, Max Muller, Rabindranath Tagore, William Jones. BG after the punishment of Tilak who among the following had advocated mercy and said I am interested in Tilak as a scholar of Sanskrit. Bipin Chandra Pal, Max Muller, Rabindranath Tagore और विलियम जोन्स। क्वेश्चन क्या हो जाएगा? क्वेश्चन हो जाएगा आपका नाइन, ठीक है ना, ये याद रखना। बीजी तिलक को सजा के पश्चात निम्नलिखित में से किसने दया की वकालत की और कहा था संस्कृत के एक विद्वान के रूप में तिलक में मेरी गहन दिलचस्पी है, है ना। बताओ, उन्हें छह साल की सजा हुई थी और उन्हें मांडले जेल में रखा गया था। जब उनको मांडले जेल में रखा गया था ना, जब उनको मांडले जेल में रखा गया था वहां पर उन्होंने लिखी थी पुस्तक गीता रहस्य, है ना। क्या लिखी थी वहां उन्होंने? पुस्तक लिखी थी गीता रहस्य। और ये जो शब्द उनके बारे में कहे थे वो कहे थे मैक्स मुलर ने। किसने कहे थे? ये कहा था मैक्स मुलर ने, ये याद रखिएगा, ठीक। रविंद्रनाथ टैगोर को याद रखिएगा 1913 में गीतांजलि, है ना, 1913 में इनको जो है गीतांजलि के लिए क्या मिला था? नोबेल प्राइज मिला था। क्या मिला था? नोबेल पुरस्कार जो है ये मिला था, ये याद रखिएगा। और ये जो नोबेल पुरस्कार है ये इन्हें मिला था हिंदी साहित्य के लिए, सॉरी हिंदी साहित्य नहीं, सिर्फ साहित्य के लिए, अंग्रेजी में थी वो जो रचनाएं थी, लिटरेचर साहित्य के लिए मिला था। किसके लिए? साहित्य के लिए जो है इन्हें यह पुरस्कार मिला था, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। निम्नलिखित में किसका योगदान होम रूल लीग की स्थापना में नहीं था? Who among the following did not contribute to the establishment of the Home Rule League? M Subramaniam, Annie Besant, Bal Gangadhar Tilak और टी एस अल्कॉट। पूछ रहा है इनमें से किस के योगदान के लिए होम रूल लीग की स्थापना नहीं हुई थी? Who among the following did not contribute to the establishment of Home Rule League, है ना। इनमें से कौन सा एक है जिसका योगदान नहीं है होम रूल लीग के लिए? जो होम रूल लीग है ये 1916 का, क्या जो होम रूल लीग है ये 1916 में गठित हुआ है, ये याद रखिएगा। कब में? 1916 में। सबसे पहले किया था बीजी तिलक ने, उसके एक महीने के बाद जो है वो एनी बेसेंट ने इस होम रूल लीग की स्थापना की थी। दोनों ने अलग अलग की थी।
आ, सबसे पहले अलकाट ने की थी बड़े लेवल पर, ठीक है। तो जो अलकाट हैं, गंगाधर तिलक हैं और एनी बेसेंट हैं, ये तीनों तो इससे जुड़े हैं, पर एम सुब्रमण्यम स्वामी है ना, एक minute, sorry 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 sorry, जो एम सुब्रमण्यम स्वामी हैं ये आ, एनी बेसेंट के सहायक थे। ये तीन जुड़े हैं, ये जुड़े हुए हैं थियोसोफिकल सोसाइटी से। टी एस अलकाट जो है वो जुड़े हुए हैं थियोसोफिकल सोसाइटी से, तो वो याद रखिएगा। आगे, भारतीय संविधान के किस भाग में केंद्र राज्य विधायी संबंध दिए गए? In which part of the Indian constitution the centre state legislative relation are given? भाग 10, 11, 13 और 12। भारतीय संविधान के किस भाग में केंद्र राज्य विधायी संबंध दिए गए हैं? अगर मैं केंद्र राज्य विधायी संबंधों की बात करूं तो इसके बारे में बात की गई है किस एक भाग में, तो यह भाग है 11। देखो केंद्र राज्य संबंधों की बात की गई है इसमें, है ना, केंद्र राज्य संबंध इसी की बात की गई है किसमें, भाग 10 में, किसमें, भाग सॉरी 11 में, ठीक है। अब इसमें प्रशासनिक संबंध भी आते हैं, ठीक है, इसमें विधायी संबंध भी आते हैं आपके, और इसी में वित्तीय संबंध भी आते हैं। तीनों तरह के जो संबंध है ना ये भाग 11 में आते हैं। किसमें आते हैं? भाग 11 में ये तीनों तरह के संबंध आते हैं, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। आगे देखो, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल होता है। The tenure of the chairman of National Human Rights Commission is 3 वर्ष, 6, 5 और 4। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल कितना है? तो अगर मैं मानवाधिकार आयोग की बात करूं और उसके अध्यक्ष के कार्यकाल की बात करूं तो ये है 3 वर्ष। क्या है? ये हो जाएगा आपका 3 वर्ष, तो ये याद रखना है, ठीक है। कितने? 3 वर्ष ये होता है, ठीक, टोटल जो कार्यकाल है मानवाधिकार आयोग का, ठीक। आ, अच्छा अच्छा, मानवाधिकार आयोग जो है भारत में कब गठित हुआ था? 1992, ठीक, कितने? 1992 के लिए। चलो आगे, भारत के दौरे पर आने वाला पहला अमेरिकी राष्ट्रपति कौन था? Who was the first US president to visit India? D D Eisenhower, Jimmy Carter, Ronald Reagan, George Washington. इनमें से पहला अमेरिकी राष्ट्रपति जो है वो कौन है जो भारत के दौरे पर आया था, है ना? जो भारत के दौरे पर आया था वो पहला राष्ट्रपति है कौन? तो जो भारत के दौरे पर आया था वो पहला राष्ट्रपति आपका डी डी आइजनहावर। कौन हो जाएगा? डी डी आइजनहावर, तो ये याद रखिएगा। आगे अगला क्वेश्चन है आपका, परमाणु अप्रसार संधि एनपीटी पर अभी तक हस्ताक्षर नहीं किए हैं। Nuclear non proliferation treaty has not been sign yet, अब तक इस पर किसने साइन नहीं किया। इसका मतलब यह है कि आप परमाणु से रिलेटेड जो परमाणु ऊर्जा है ना उससे रिलेटेड किसी भी तरह का प्रोग्राम नहीं कर सकते अगर आप इसमें साइन करते हैं तो। इस पर भारत ने अब तक साइन नहीं किए। भारत कहता है कि जो भी जिन्होंने भी इस पर साइन किए हैं उन्होंने परमाणु क्षेत्र में अपनी पूरी पूरा जो विकास है ना वो कर लिया है ना, करने के बाद वो संपन्न है और अब दूसरों को रोकने की कोशिश कर रहे हैं कि नहीं आपको ये नहीं करना, तो वो वाली प्रॉब्लम है और वो यहाँ पर नहीं चल सकती है, ठीक है। आगे, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Where is the headquarter of International Labour Organisation located? जो लेबर ऑर्गेनाइजेशन है ना, आईएलओ जिसे बोलते हैं, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, जिसका गठन 1919 में हुआ है, है ना। जिसका गठन कब हुआ है? जिसका गठन 1919 में हुआ है, पहले विश्व युद्ध के बाद, है ना। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? न्यूयॉर्क में, पेरिस में, रोम में या जेनेवा में? न्यूयॉर्क, पेरिस, रोम या जेनेवा कहां पर है? तो याद रखिएगा ये हो जाएगा आपका जेनेवा में। कहां पर है? ये हो जाएगा आपके जेनेवा में, तो ये याद रखिएगा, ठीक। आगे, निम्नलिखित में से किसने a history of the Sikh पुस्तक लिखी है? Who among the following has written the book a history of Sikh? A history of Sikh पुस्तक इनमें से किसके द्वारा लिखी गई है? किसके द्वारा लिखी गई है? तो याद रखिएगा यह लिखी गई है खुशवंत सिंह के द्वारा। किसके द्वारा? यह लिखी गई है खुशवंत सिंह के द्वारा, ये याद रखना। इन्होंने ही एक लिखी है। आ, अच्छा एक बात बताओ, ट्रेन टू पाकिस्तान ये किसकी बुक है? और एक है कंपनी ऑफ वुमेन, ये दो बुक किसकी हैं ये कमेंट में लिखकर बताओ। और अगर ना मिले तो क्या करना है? तो सर्च करना है किसकी है, है ना। ऐसा नहीं है कि नहीं आता है तो छोड़ दोगे, किसकी है, ठीक। आगे 2018 में इनमें से किसने a century is not enough लिखी है? In 2018 who among the following wrote a century is not enough, ये किसने लिखी है ये बताओ। इसके अलावा कुछ बुक है ये क्रिकेट से ही संबंधित हैं, तो एक है सनी डेज, है ना, जो सुनील गावस्कर की है। एक है straight from the heart, straight from the heart, ये कपिल देव की है, ठीक है। आ, इसके अलावा एक होता है playing it my way, playing it my way, ये किसकी है? तो प्लेइंग it my वे जो है ये है आ, सचिन तेंदुलकर की, ठीक। एक है आपकी सेंचुरी इज नॉट इनफ, ये है सौरभ गांगुली की। और एक है टेस्ट ऑफ माय लाइफ, क्या है? टेस्ट ऑफ माय लाइफ, और ये किसकी है? तो याद रखना टेस्ट ऑफ माय लाइफ जो है ये है एम एस सॉरी युवराज सिंह की। किसकी? ये हो जाएगी आपके युवराज सिंह, निम्न में से सूची एक की कौन सी संस्था सूची दो में अंकित स्थान के अनुसार गलत दर्शाई गई है? केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान जोधपुर, केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान रुड़की, केंद्रीय औषध अनुसंधान संस्थान कानपुर, केंद्रीय खनन व ईंधन अनुसंधान संस्थान Dhanbad. Which of the following institution in list one and has been shown wrongly according to the place mentioned in list two? पूछ रहा है इनमें से कौन सा एक गलत दर्शाया गया है। यह संस्थान है और सामने जो है वो है आपके स्थान। अब कौन सा गलत दर्शाया गया है वो पूछ रहा है, ठीक है, बताओ जरा। बहुत अच्छे, बढ़िया, है ना। देखो अगर मैं बात करूं इसकी तो देखो केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान जोधपुर में सही है, केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान रुड़की में ठीक है, केंद्रीय खनन व ईंधन अनुसंधान संस्थान धनबाद में है ठीक है, केंद्रीय औषध अनुसंधान संस्थान जो है ना ये कानपुर में ना होकर कहां पर है? लखनऊ में है। ये कानपुर में ना होकर कहां पर है? कानपुर में ना होकर ये है लखनऊ में। कहां पर? कानपुर में ना होकर ये कहां पर है? कानपुर में ना होकर ये हो जाएगा आपका लखनऊ में, तो ये याद रखिएगा, ठीक। आगे, भारतीय सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहां स्थित है? Where is the headquarter of Survey of India located? Dehradun, New Delhi, Hyderabad और जयपुर। भारतीय सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय इनमें से कहां पर स्थित है ये बताना है ना। भारतीय सर्वेक्षण विभाग का जो मुख्यालय है वो इनमें से कौन सी एक जगह है जहां पर स्थित है? सर्वेक्षण विभाग यानी कि पूछ रहा है सर्वे ऑफ इंडिया, है ना, कहां पर है? तो याद रखना यह हो जाएगा आपके देहरादून में। कहां पर है? यह है देहरादून में, तो यह याद रखिएगा। इसके अलावा भारतीय संविधान के अवशिष्ट अधिकारों को इनमें से कहां से लिया गया है? संघीय सरकार को मतलब किसे दिया गया है जो अपशिष्ट है ना, जैसे आपके विषयों की सूची है भाग सात में, इसमें लिखा है कि जो संघ है, जो संघ सूची है उसमें जो है वो सभी आ, सभी पर संसद कानून बना सकती है, जो राज्य हैं उन पर सभी राज्य कानून बना सकते हैं अपने अपने, है ना। समवर्ती वो है जिस पर राज्य और केंद्र दोनों कानून बना सकते हैं। लेकिन कुछ इस ऐसे विषय भी हैं जो इन तीनों में है नहीं, कुछ ऐसे विषय भी हैं जो इन तीनों में नहीं है। तो जो इन तीनों में नहीं है ऐसे विषयों पर अगर बात आ जाए तो कौन बनाएगा? जैसे साइबर है, है ना, जैसे अभी इंटरनेट का जब संविधान लिखा गया था तब इंटरनेट नहीं था, आज है, है ना। इस तरह की चीजें जो डिजिटली जो प्रॉब्लम हो रही है इन पर अगर कानून बनाना हो तो कौन बना सकता है? तो याद रखना संघीय सरकार बना सकती है। संघीय सरकार यानी कि केंद्र सरकार जो है इस पर कानून बना सकती है, मतलब संसद इस पर कानून बना सकती है।
कौन बना सकती है? संसद जो है इस पर कानून बना सकती है, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, ये थी आपकी आज की क्लास। उम्मीद है क्लास आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो क्लास को शेयर और लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबाइए। याद रखिएगा, यूपी पुलिस 2023 के लिए आपके पास है सिपाही बैच के लिए क्रैश कोर्स है ये आपका। 250 में आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। Live class, class note, expert faculty और डाउट सेशन मिलेंगे। सारी क्लासेस जो हैं आपकी एकदम बेसिक से होंगी। ये जो ऑफर है ये 1 जनवरी तक है, ठीक है। फौजी बैच के लिए आपका लाइव है, 399 में आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। Live class, class note, expert faculty और डाउट सेशन मिलेंगे। ऑफर जो है ये सीमित समय के लिए है, ये याद रखिए। मैथ और रीजनिंग के लिए रोज रात 8 बजे एकदम बेसिक से क्लास होती है। आपके अपने अजय सर इस क्लास को कराते हैं। अजय सर आपको बताते हैं कि किस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, कैसे आप इन्हें एकदम बेसिक से ट्रिक लगा के और कम से कम समय में सॉल्व कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट क्लास है, इस क्लास के साथ जुड़िएगा और इसे शेयर भी कीजिएगा। ये कुछ लिंक हैं, जैसे ये है ऐप का लिंक, इस पर क्लिक करके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके प्ले स्टोर पर जाके जिस चैट बॉक्स में आप अभी हैं इसमें ऊपर पिन किया गया, यहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ मिलेगा आपको daily quiz, mock test, important notes, e book और भी बहुत सी सुविधाएं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी है। आप हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। जिन बच्चों ने हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन नहीं किया है वो बच्चे हमें टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन करें। टेलीग्राम एक ऐसा चैनल है जिस पर आपकी हर एक क्लास शेयर होती है। कोई नया इनिशिएटिव या थॉट होता है यहीं शेयर करते हैं। आपके एग्जाम से रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशन है आपको यहीं प्रोवाइड कराए जाते हैं। यह है आपके अपने परिवार ssc maker के यूट्यूब चैनल का लिंक, इसे आपको शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाना है, पेन पेपर लेकर बैठना है जिससे कि जो कुछ भी नया मिले उसे आप लिखें और उसे अपने एग्जाम तक लेकर जाएं। यदि आपकी आज की क्लास, उम्मीद है क्लास आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।